Ranbir Kapoor starrer Dutt biopic का टीजर कल रिलीज हो रहा है और लोगों को फिल्म से काफी ज्यादा उम्मीदें हैं। राजकुमार हिरानी की इस फिल्म को इस साल की सबसे बड़ी फिल्म माना जा रहा है और अब सबसे अहम सवाल ये है कि क्या दत्त बायोपिक इस साल की बाहुबली बन पाएगी। दरअसल Dutt biopic I P L season में रिलीज हो रही है। ज्यादातर फिल्में इस समय रिलीज डेट से कतराती हैं और ये महीना हमेशा सूखा जाता है, लेकिन इसे बदला पिछले साल बाहुबली ने, जो I P L season में आकर दनादन कमाई कर चली गई। और अब माना जा रहा है कि रणबीर कपूर की दत्त बायोपिक भी कुछ ऐसा ही कमाल करेगी और बॉलीवुड का ये I P L से डर दूर करने में कामयाब होगी। रणबीर कपूर ने संजय दत्त को कितना घोट कर पिया है ये तो फिल्म के टीजर से ही पता चल जाएगा। फिल्म के नाम को लेकर काफी सुगबुगाहट है। माना जा रहा है कि नाम संजू बाबा या दत्त में से कोई एक फाइनल किया गया है, जो कल ही पता चल जाएगा। न्यूज रूम से filmyadda की रिपोर्ट।